नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब पर आप देख रहे हो Vipediting Channel और अभी आप जो ये वीडियो देख रहे हो वैसा वीडियो आप बनाना चाहते हो तो ये वीडियो पूरा ध्यान से देखें, स्टेप बाय स्टेप आपको सिखाया जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो की जो प्रोजेक्ट फाइल है उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, यानी आप मेरी टेलीग्राम की चैनल में जाके ये प्रोजेक्ट फाइल आप डाउनलोड कर सकते हो और उसमें फ़ोटो चेंज करके आप खुद का स्टेटस बना सकते हो। तो दोस्तों अभी अपने ये जो वीडियो है वो चालू करते हैं।
तो दोस्तों पहले तो आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन खोल लेनी है और सर्च में लिखना है Vipediting लिखना है और ये जो चैनल है वो आपको खोल लेनी है। चैनल खोलने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं प्रोजेक्ट फाइल दे दूँगा, तो यहाँ से आप प्रोजेक्ट फाइल डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों प्रोजेक्ट फाइल डाउनलोड हो जाने के बाद आपको दूसरी एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, ZARCHIVER एप्लीकेशन। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो। ZARCHIVER एप्लीकेशन खोल लेनी है और जिस भी फोल्डर में आपने ये प्रोजेक्ट फाइल डाउनलोड करके रखी हो वो फोल्डर खोल लेना है। फोल्डर खोलने के बाद दोस्तों इस तरह रार करके ये जो फाइल है वो आ जाएगी। बाद में आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक्सट्रैक्ट here पर क्लिक कर लेना है। एक्सट्रैक्ट here पर क्लिक करोगे तो दोस्तों आपसे पासवर्ड पूछा जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो पूरा देखना है, उसके अंदर जो पासवर्ड छुपा है वही पासवर्ड आपको यहाँ डालना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं पासवर्ड डाल रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने पासवर्ड डाल दिया है, अभी मैं ओके कर दूँगा। ओके करते ही दोस्तों ये जो रार फाइल है ये जिप फाइल में कन्वर्ट हो गई है। अभी दोस्तों मैं बाहर आ जाऊंगा। बाहर आने के बाद आपको जो Node video application main application आपको खोल लेनी है। इस तरह मेन एप्लीकेशन खोलने के बाद आपको यहाँ पे इंपोर्ट लिखा है वहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लोड प्रोजेक्ट जिप के लिखा है वहाँ क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ तीन लाइनिंग पर पहले तो क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। बाद में आपको तीन लाइनिंग पर इस तरह क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद my files पर आपको क्लिक कर लेना है और इंटरनेट स्टोरेज में जाने के बाद आपने जिस भी फोल्डर में ये जो प्रोजेक्ट फाइल है जो जिप फाइल में कन्वर्ट की है वो फाइल आपको यहाँ ले लेनी है। तो मैं यहाँ पे फाइल पर टिक करूँगा और डन कर दूँगा। डन करते ही दोस्तों ये जो प्रोजेक्ट फाइल है यहाँ पे आ जाएगी। बाद में आपको उस प्रोजेक्ट फाइल पर इस तरह क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही दोस्तों दोस्तों यहाँ पे कुछ इंटरफेस ऐसा आ जाएगा। बाद में आपको ग्रुप पे क्लिक कर लेना है इस तरह। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ फ़ोटो दिए गए हैं जो पीएनजी और जेपीजी फ़ोटो है। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपको फ़ोटो चेंज करना है, जो हनुमान का है, जो योर फ़ोटो करके मैंने नाम लिखा है। तो दोस्तों मैं यहाँ से वीडियो के इस तरह आगे आ जाऊँगा। तो दोस्तों ये जो फ़ोटो है वो आप चेंज करना चाहते हो तो ये वाला जो ये फ़ोटो है योर फ़ोटो करके, और वैसे ही आप दूसरे फ़ोटो भी चेंज कर सकते हो। तो मैं ये वाला फ़ोटो चेंज करके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों मैं पहले तो इस फ़ोटो पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद आपको ये तीन लाइनिंग पर क्लिक कर लेना है। बाद में आपको यहाँ रिप्लेस पर क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों रिप्लेस पर क्लिक करने के बाद बाद में आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। ऐसे क्लिक करोगे तो दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस आने के बाद आपको तीन लाइनिंग पर क्लिक करना है और यहाँ इमेज पर क्लिक कर लेना है। इमेज पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह के फोल्डर आ जाएंगे, यानी आपके मोबाइल में जो भी फोल्डर है जिसमें फ़ोटो है वो फोल्डर यहाँ आ जाएंगे। तो यहाँ से आपको कोई भी अपना पीएनजी फ़ोटो सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं कोई दूसरा एक फ़ोटो सिलेक्ट कर रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पे ये वाला जो मैंने फ़ोटो सिलेक्ट किया तो दोस्तों यहाँ देख सकते हो ये फ़ोटो चेंज हो गया है। अभी मैं दोस्तों यहाँ पे क्लिक कर दूँगा। यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और बाहर आ जाऊँगा। बाहर आने के बाद दोस्तों यहाँ देख सकते हो, यहाँ वीडियो के आगे मैं आ जाऊँगा थोड़ा इस तरह, और इस तरह मैं आगे आ, आ जाऊँगा तो देख सकते हो कि ये फ़ोटो चेंज होके आ गया है। तो दोस्तों इसकी मदद से आप फ़ोटो को सेट अच्छी तरह कर सकते हो। इसकी मदद से आप इसको ऊपर नीचे भी कर सकते हो। इस तरह फ़ोटो को आप सेट कर लीजिए। बाद में दोस्तों ये फ़ोटो सेट हो चुका है। अभी अपना ये जो वीडियो है वो तैयार है। अभी ये वीडियो को सेव करना है तो यहाँ पे जो डाउनलोड का ऑप्शन है वहाँ क्लिक करना है। बाद में आपको ये ग्रीन बटन पर क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ प्रोसेस होगी। यहाँ कुछ प्रोसेस होने के बाद आपका ये वीडियो सेव हो जाएगा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा लाइक करो, शेयर करो और कमेंट करना मत भूलना।